Good morning students, मैं हूं रचना बंसल। मैं आप लोगों को Organic Chemistry का फर्स्ट चैप्टर पढ़ा रही थी, जिसके अंदर हम सेकंड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो देखिए, classification of organic compound, open chain organic compound, ठीक है, open chain organic compound and close chain organic compound. तो देखिए ओपन चेन के अंदर क्या है, इसको फर्दर क्लासिफाई किया गया है सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर। अच्छा, ओपन चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो हैं उनको और क्या बोला जाता है, एसाइक्लिक कंपाउंड, जिसके अंदर साइकिल नहीं बनती है, एसाइक्लिक कंपाउंड, और दूसरा है एलिफेटिक कंपाउंड, ठीक है, इनको एलिफेटिक कंपाउंड बोलते हैं। अब इसके अंदर आते हैं सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड मतलब जिसके अंदर सारे के सारे बॉन्ड्स कैसे हो, सिंगल बॉन्ड हो। अनसैचुरेटेड कंपाउंड जिसके अंदर डबल बॉन्ड और triple bond and double bond and triple bond present हो। जैसे एल्किन के अंदर क्या होता है, डबल बॉन्ड, और एल्काइंस के अंदर क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड। एल्काडाइंस, एल्काडाइंस मतलब डबल बॉन्ड दो बार प्रेजेंट हो, डाइईन मतलब दो डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो। इसके अंदर जैसे डबल बॉन्ड, अगर double bond double bond single bond इस तरीके से आता है तो क्या बोलेंगे, क्यूमुलेटिव। और अगर single bond double bond single bond double bond इस तरीके से आता है तो उसको बोलेंगे कॉन्जुगेटेड सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों का आता है close chain organic compound. Close chain organic compound मतलब जैसे अपने सिंपल चेन कंपाउंड थे वो आपस में क्या हो जाए, क्लोज हो जाए, मतलब चेन फॉर्म कर ले, इस तरीके से चेन फॉर्म कर ली, ठीक है। तीन कार्बन का एटम हुआ, तीन कार्बन का कंपाउंड हुआ जिसके अंदर चेन फॉर्म हो गई, तो इसके अंदर इसको क्या बोलते क्या बोलते हैं, साइक्लिक कंपाउंड। इसको क्या बोलते हैं, साइक्लिक कंपाउंड। इसके अंदर अगर एक ही टाइप के मॉलिक्यूल्स यूज में आते हैं तो होमोसाइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड, और इसके अंदर कोई भी हेटेरो एटम प्रेजेंट हो, जैसे इसी रिंग के अंदर हमारे पास ऑक्सीजन आ जाए या फिर सल्फर आ जाए या फिर क्या आ जाए, नाइट्रोजन प्रेजेंट हो जाए, तो हेटेरोसाइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। होमोसाइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बना हो। अब इसके अंदर भी फर्दर क्लासिफाई किया गया है एलिसाइक्लिक कंपाउंड। देखिए ये एसाइक्लिक है और ये है एलिसाइक्लिक कंपाउंड, मतलब साइक्लिक कंपाउंड तो है लेकिन कैसा है, नॉन एरोमेटिक है, एरोमेटिक नहीं है। अच्छा, एरोमेटिक क्या होते हैं, एरोमेटिक वो कंपाउंड होते हैं जो हक्कल्स रूल को फॉलो करते हैं। हक्कल्स रूल क्या होता है भाई, हक्कल्स रूल, हक्कल्स रूल मतलब जिसके अंदर सारे के सारे कार्बन कैसे हो, sp2 हाइब्रिडाइज्ड हो, और क्या हो रहा हो, रेजोनेंस मिल रहा हो उनके अंदर, और उनकी स्ट्रक्चर कैसी हो, प्लेनर हो, और साथ में four n plus two pi electron का रूल का फॉलो कर रहे हो, तो वो होंगे कैसे, हक्कल्स रूल को फॉलो करने वाले कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड। अब इसके अंदर एलिसाइक्लिक जो कंपाउंड्स हैं वो हक्कल्स रूल को फॉलो नहीं करते हैं, तो ये कौन कौन से हैं देखिए, देखिए जल्दी से कौन से हैं। देखिए साइक्लोएल्केन, साइक्लोएल्केन मतलब साइक्लिक फॉर्म है, जैसे साइक्लोप्रोपेन है, तीन कार्बन का है तो प्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन चार कार्बन का। अब साइक्लोप्रोपीन, साइक्लोएल्कीन के अंदर साइक्लोप्रोपीन, अगर इसके अंदर डबल बॉन्ड आ गया तो इसको क्या बोलेंगे, साइक्लोप्रोपीन, ठीक है। अब इसके अंदर aromatic compounds, aromatic compounds two types के होते हैं। हक्कल्स रूल को तो फॉलो कर रहे हैं, लेकिन जिसके अंदर बेंजीन रिंग प्रेजेंट है, बेंजीन रिंग क्या होती है, इस तरीके की स्ट्रक्चर होती है, जिसके अंदर सारे के सारे कार्बन कैसे हैं, sp2 hybridised हैं। इसको थोड़ा ऊपर कर दें, ठीक है। तो इसके अंदर बेंजीन रिंग प्रेजेंट है तो वो कैसा है, बेंजीनॉइड। अगर जैसे दो बेंजीन रिंग भी प्रेजेंट है तो भी बेंजीनॉइड। जैसे अगर वो एरोमेटिक तो है, कैसा है, एरोमेटिक तो है, हक्कल्स रूल को तो फॉलो कर रहा है, लेकिन बेंजीन रिंग प्रेजेंट नहीं है और सारे के सारे कार्बन कैसे हैं, sp2 hybridised हैं, तो वो कैसा होगा, नॉन बेंजीनॉइड, जिसके अंदर बेंजीन रिंग प्रेजेंट नहीं है। तो देखिए साइक्लोप्रोपीन कैटायन, सारे के सारे कार्बन कैसे हैं, sp2 hybridised हैं और उनके बीच में रेजोनेंस मिल रहा है, तो साइक्लोप्रोपीन कैटायन कैसा हुआ, नॉन बेंजीनॉइड एरोमेटिक कंपाउंड, ठीक है। अब देखिए नीचे लेकर आते हैं heterocyclic aromatic compound. Heterocyclic aromatic compounds के अंदर नॉन एरोमेटिक कंपाउंड जो हक्कल्स रूल को फॉलो नहीं करते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड जो हक्कल्स रूल को फॉलो करते हैं। अब नॉन एरोमेटिक कंपाउंड जैसे ऑक्सीरेन, ये क्या है, ऑक्सीरेन, ठीक है, जिसके अंदर हेटेरो एटॉमिक कंपाउंड आ गया ना, ऑक्सीजन आ गया तो ऑक्सीरेन। अब एरोमेटिक कंपाउंड जिसके अंदर हेटेरो एटम प्रेजेंट है, हक्कल्स रूल को फॉलो कर रहा है, तो एरोमेटिक कंपाउंड जैसे ये क्या है, फ्यूरेन, इसके अंदर ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, उनका डिलोकलाइजेशन मिलता है, ठीक है, four n plus two pi electron का फॉलो कर रहे होते हैं। और ये क्या है, पायरोल, ठीक है। समझ में आया, यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो समझ में आया क्लासिफिकेशन, होपफुली आ गया होगा समझ में। देखिए कुछ भी नहीं है, open chain, close chain, then acyclic के अंदर सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड, साइक्लिक के अंदर होमोसाइक्लिक जिसके अंदर एक जैसे एटम्स प्रेजेंट हैं, हेटेरोसाइक्लिक जिसके अंदर हेटेरो एटम प्रेजेंट है, देन उनका फर्दर क्लासिफिकेशन है। नेक्स्ट चलते हैं हम classification of carbon atom. Classification carbon atom के अंदर जैसे मान लो कोई भी कार्बन एटम है, अगर वो एक कार्बन से अटैच है तो वो वन डिग्री, जैसे ये वाला भी वन डिग्री है और ये वाला भी वन डिग्री है, ये एक कार्बन से अटैच है तो वन डिग्री, इसको प्राइमरी भी बोलते हैं। अगर ये ही कार्बन दो कार्बन से अटैच हो, जैसे ये वाला कार्बन कितने कार्बन से अटैच है, दो कार्बन से, तो इसको बोलेंगे टू डिग्री सेकेंडरी।
अगर यही कार्बन तीन कार्बन से अटैच हो, ठीक है, तो ये कैसा हो गया, थ्री डिग्री टर्शरी। अगर ये फोर कार्बन से अटैच हो, देखिए इस तरीके से फोर कार्बन से अटैच है तो फोर डिग्री, ठीक है। अगर हम इसको नॉर्मल उसके अंदर देखें, कौन किस वाले बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर फार्मूला के अंदर देखें तो उसमें क्या होगा, देखिए इस वाले मॉलिक्यूल को देखते हैं अपन बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर फार्मूला के अंदर इस वाले मॉलिक्यूल को, तो देखिए इसके अंदर कैसे होगा, ये हो गया यहाँ पर कार्बन, और कार्बन से कितनी लाइन निकल रही है, फोर, तो ये फोर डिग्री। अब इसके अंदर हम देख सकते हैं जो स्टार्टिंग वाले होते हैं कॉर्नर पर होते हैं, वो मैं बता चुकी हूँ कौन से होते हैं, मिथाइल ग्रुप होते हैं, यहाँ पर भी मिथाइल ग्रुप, तो ये सारे कैसे हैं, वन वन डिग्री है, ये one degree one degree one degree, ये भी वन डिग्री, ठीक है। अब जो बीच में है इससे कितनी लाइन निकल रही है, वन टू थ्री, और तीनों लाइन पर क्या है, लास्ट में एंड में कार्बन है, तो थ्री डिग्री। अब ऐसे ही इसके अंदर one two three, three degree, इससे कितनी लाइन निकली, टू वन और टू, तो टू डिग्री। इससे कितनी निकली, वन टू थ्री, तो थ्री डिग्री। इससे कितनी निकली, फोर निकली, वन टू थ्री फोर, तो फोर डिग्री कार्बन एटम। समझ में आया क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बन एटम, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है इसके अंदर से, ठीक है, समझ में आया आप लोगों को। Next classification of hydrogen atom. अगर आप लोगों ने कार्बन एटम पहचान लिया तो हाइड्रोजन एटम तो अपने आप ही पहचानने में आ जाएगा आप लोगों की। कैसे, वन डिग्री कार्बन से अटैच जो हाइड्रोजन है तो one degree hydrogen atom, two degree carbon से अटैच जो हाइड्रोजन है वो टू डिग्री, और थ्री डिग्री कार्बन से अटैच है तो वो थ्री डिग्री हाइड्रोजन। अच्छा, हमने फोर डिग्री क्यों नहीं बोला? देखा फोर डिग्री से कोई हाइड्रोजन अटैच था क्या? नहीं ना, तो इसीलिए फोर डिग्री हाइड्रोजन नहीं होगा, थ्री डिग्री हाइड्रोजन एटम। तो देखिए इसके अंदर हम देख सकते हैं, ये एग्जाम्पल है, सॉल्व करते हैं। यहाँ पर कौन सा था, वन डिग्री, तो वन डिग्री कार्बन से जो अटैच हाइड्रोजन था तो वन डिग्री, इससे अटैच वन डिग्री हाइड्रोजन, यहाँ पर one two three, three degree carbon है, थ्री डिग्री कार्बन से जो अटैच हाइड्रोजन है वो थ्री डिग्री हाइड्रोजन, यहाँ पर वन टू, ठीक है, तो टू डिग्री कार्बन से अटैच जो हाइड्रोजन होगा वो टू डिग्री। अच्छा, यहाँ पर वन डिग्री क्यों लिखा? देखिए इस साइड ये कार्बन से अटैच है, इस साइड ये ऑक्सीजन से अटैच है, कार्बन से अटैच नहीं है। हमने बोला था कि कार्बन से अटैच होना चाहिए, तो देखिए यहाँ पर कौन सा हुआ, one degree hydrogen. Okay, next आता है classification of alcohol. Classification of alcohol भी किस पे डिपेंड करता है, कार्बन एटम पर। अगर वन डिग्री कार्बन से अल्कोहलिक ग्रुप जुड़ा हुआ है तो वन डिग्री, ठीक है। देखिए देखिए वन डिग्री कार्बन से जो अटैच है अल्कोहल तो वन डिग्री, जिसको प्राइमरी अल्कोहल बोलेंगे। टू डिग्री कार्बन से अटैच है तो टू डिग्री, थ्री डिग्री कार्बन से अटैच है तो थ्री डिग्री अल्कोहल कहते हैं। समझ में आया? नेक्स्ट है आप लोगों का classification of halide. Classification of halide के अंदर भी यही है, वन डिग्री कार्बन से अटैच जो हैलाइड है वो one degree halide, two degree carbon से अटैच है तो वो टू डिग्री हैलाइड, अगर थ्री डिग्री कार्बन से अटैच है तो वो थ्री डिग्री हैलाइड कहलाएगा। हैलाइड्स क्या होते हैं? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। सेवनटीन क्लास के अंदर आते हैं ना पीरियडिक टेबल के अंदर, ठीक है। तो ये है हैलाइड्स। तो ये भी किस पर डिपेंड कर रहे हैं? कार्बन एटम पर डिपेंड कर रहे हैं। अब देखिए क्लासिफिकेशन ऑफ एमीन्स, तो क्लासिफिकेशन ऑफ एमीन्स कार्बन पर डिपेंड नहीं करता है, वो किस पर डिपेंड करता है कि वो कितनी वैलेंसी से जुड़ा हुआ है। जैसे एन एच टू है, एन एच टू अपनी एक वैलेंसी के साथ किससे, कार्बन चेन से जुड़ा हुआ होता है तो वन डिग्री। अगर एन एच ग्रुप अपनी दो वैलेंसी के साथ कार्बन चेन के साथ जुड़ा हुआ होता है तो वो टू डिग्री एमीन। अगर वो तीन तीन वैलेंसी के साथ जुड़ा हुआ होता है तो वो थ्री डिग्री एमीन होता है। अगर वो फोर फोर वैलेंसी के साथ जुड़ा हुआ होगा, साथ में उसके उसके ऊपर क्या हो रहा होगा, पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि उसकी वैलेंसी बनाने की पावर तो खत्म हो गई, तो ये फोर डिग्री एमीन मतलब क्वार्टनरी अमोनियम सॉल्ट बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? क्वार्टनरी अमोनियम सॉल्ट, ठीक है, समझ में आया? ये आयनिक फॉर्म में मिलता है। नेक्स्ट है आप लोगों का functional group. The functional group is an atom और ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप एक कोई एटम या फिर ग्रुप होते हैं which is responsible for characteristic chemical properties, मतलब जो कि केमिकल प्रॉपर्टीज के लिए जिम्मेदार होते हैं। फंक्शनल ग्रुप कौन कौन से होते हैं? जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड या फिर एस ओ थ्री एच या फिर एसिटिक एनहाइड्राइड, ठीक है, इनका ये ऑर्डर होता है, या फिर एस्टर। इस तरीके से फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। अच्छा, फंक्शनल ग्रुप अगर किसी भी कंपाउंड के अंदर प्रेजेंट होंगे तो वो उसके केमिकल प्रॉपर्टीज के लिए जिम्मेदार होते हैं, मतलब उनके बिहेवियर के लिए जिम्मेदार होते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर आता है अल्कोहलिक और दूसरा आता है अपना कौन सा, कार्बोक्सिलिक एसिड। और भी बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप हैं, वो हम आगे फर्दर पढ़ेंगे, ठीक है। होमोलोगस सीरीज, होमोलोगस सीरीज क्या है? होमोलोगस सीरीज को इस तरीके से समझो कि ये एक ही फैमिली के मेंबर्स हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों की फैमिली होती है वैसे ही इनकी फैमिली होती है। जैसे अपना एल्केन है ना। एल्किन में एल्किन जो है ए एन ई है वो इसका सरनेम है इस फैमिली का, ठीक है। अब जैसे एक कार्बन का है तो मैथ, ठीक है, और इसका सरनेम क्या लगाया, ए एन ई, ठीक है। दो कार्बन का है तो एथ, ए एन ई, ठीक है, एथेन, ठीक है। चार कार्बन, तीन कार्बन का है तो प्रोप, ठीक है, प्रोप ए एन ई, ठीक है। इस तरीके से एल्केन सीरीज है। अब इसके अंदर जो मैथेन, एथेन, प्रोपेन ये बन रहा है, कैसे बन रहा है, जैसे इसका फर्स्ट मेंबर है वो क्या है, सी एच फोर। अब इसके अंदर हमने क्या ऐड किया, फर्दर सी एच टू ऐड किया तो हमें दूसरा मेंबर मिला सी टू एच सिक्स, ठीक है। फर्दर सी एच टू ऐड किया तो सी थ्री एच एट मिला, सी थ्री एच एट मिला, ठीक है। फर्दर ये मिला, फिर सी एच टू ऐड करते जाएंगे तो इसके, इस सीरीज के नेक्स्ट से नेक्स्ट मेंबर्स अपन को मिलते जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से अपना डिफरेंस होता है इनके अंदर। अब देखिए दूसरी फैमिली से मिलते हैं अपन, दूसरी फैमिली है मान लो एल्कीन, ठीक है। इसका जो सरनेम है वो क्या है, ई एन ई, ठीक है, ई एन ई। और तीसरी फैमिली है एल्काइन, इस तीसरी फैमिली क्या है, एल्काइन, इसका सरनेम है वाई एन ई, ठीक है। अब इसके अंदर डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा और इसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होगा। एल्कोहलिक फैमिली भी हो सकती है। अब डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो देखिए इसका जनरल फॉर्मूला क्या होगा, इसका जनरल फॉर्मूला क्या होगा, सी एन एच टू एन। हर एक फैमिली का जनरल फॉर्मूला होता है, ठीक है। C N H two N है और इसका है C N H two N minus two, ठीक है। ये रब कर देती हूँ, C N H two N minus two, ठीक है। अब इसका जो फर्स्ट मेंबर है वो क्या है, सी टू एच फोर। अपन पढ़ चुके हैं फर्स्ट क्लास के अंदर इथीन। अब इसमें अगर हम सी एच टू ऐड करते हैं तो क्या बनेगा next member, C three H six, next C four H eight. इस तरीके से हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट मेंबर पता कर सकते हैं। अब ऐसे ही एल्काइन के अंदर, एल्काइन के अंदर हमने देखा ये दूसरी सीरीज है, यहाँ पर एल्केन सीरीज चल रही थी, ये एल्काइन सीरीज है। इसके अंदर हमने फर्स्ट मेंबर देखा था सी टू एच टू, ठीक है, सी टू एच टू। अब सी टू एच टू के अंदर हमने क्या ऐड किया, सी एच टू, तो सी थ्री एच फोर आ गया।
सी थ्री एच फोर आया, ठीक है। अगर हम इस फॉर्मूले में रखते हैं तो कितना आया, सी थ्री और एच सिक्स माइनस टू, तो सी थ्री एच फोर। इस तरीके से इस फॉर्मूले से हम इसका नेक्स्ट मेंबर निकाला। इसमें हम अपन ने सी एच टू भी ऐड किया तो क्या हुआ, सी थ्री और एच फोर बन गया। इस तरीके से हम C H two C H two add करते जाते हैं। तो देखिए क्या हो रहा है मेनली होमोलोगस सीरीज के अंदर, the member of homologous series can be represented by general molecular formula. General molecular formula दिखाया था ना, C N H two N minus two, इसका C N H two N और इसका होता है C N H two N plus two, ठीक है। General molecular formula, the successive members differ from each other in molecular formula C H two. C H two से डिफरेंस हो रहा है ना, इसमें C H two C H two add करते जा रहे हैं। नेक्स्ट आप, आप लोगों का आता है in homologous series same type of functional group present, same type of functional group present है तो बेटा इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज कैसी होंगी, सेम सेम, ठीक है, सेम होंगी, but different type of physical property. अगर मॉलिक्यूलर फार्मूला चेंज हो रहा है, मॉलिक्यूलर फार्मूला चेंज हो रहा है तो उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी कैसी हो जाएंगी, डिफरेंट डिफरेंट, जैसे एल्केन, एल्कीन, एल्काइन और हेलो एल्केन्स, ठीक है, समझ में आया। तो देखिए आज की क्लास हम यहीं तक रखते हैं, नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ेंगे हम नेमिंग ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है, थैंक यू।